आलिया भट और रनबीर कपूर की शादी 13 से 17 एप्रेल तक फिक्स की गई थी जिहां 13 से 17 तक होने थे इनकी शादी के फंक्शन्स लेकिन एन मोके पर शादी का वेन्यू बदल दिया गया शादी की तारीक बदल दी गई इतनी जल्द बाजी में क्यों हुई आलिया और रनबीर की शादी चलिए आपको ये बताते हैं दरसल ये सब किया गया मीडिया को इस शादी से दूर रखने के लिए असल में एक चर्चित वेब साइट की माने तो आलिया भट और रनबीर कपूर ने अपनी शादी के राइट्स एक OTT प्लाटफॉम को 110 करोड में बेची हैं जिहां आलिया और रनबीर ने बेची है अपनी शादी की फुटेज 110 करोड में इसी के चलते ही आलिया और रनबीर की शादी की फुटेज इडिया में लीक नहीं की गई इसी के चलते ही शादी से पहले इतनी सक्ती बरती गई थी इसी के चलते ही प्राइवेसी की बाते कही जा रही थी 110 करोड जब आम जनता की शादी होती है तो बेटी का बाप कर्जे में डूप जाता है लेकिन ये सितारे अपनी शादी से भी लाखो करोडों कमाते है